नमस्कार दोस्तों मैं हूं मनोज राय आज हम बात करेंगे एरंड की बारे में एरंड के फाइजे बताएंगे इसके कौन-कौन से वस्टी गुण है यह हमें कौन-कौन सी बीमार्यों में लाप पहुंचा सकता है इसके संबंद में जान करें देगे तो आए शुरू करते हैं आज का वीडियो एरंड के इसका ब्याग्यानिक नाम है री साइनर्स कम्यूनिस अंग्रेजी में कोस्टर आइल प्लांट कहते हैं संस्क्रत में गंदर वहस्त वर्दमाद व्याग्रपुच्छ उत्तान पत्रक हिंदी में अरंड अंडी गुजराती में एरंडो अर्वी में खिर्व आजिनामों से जाना जाता है यह एक बर्षी या बहु बर्षी ब्रक्ष होता है यह कोस्ट सुद्धी के लिए यह बहुत भी परमप्योग योश्दी है इसके साथ ही यह उत्तम बात ना सक उस्दी है बात प्रकोप में उत्पन कब्ज में तथा बात ब्यादियों में कम महत्रा में इसका उप्योग उस्दी के रूप में भी हम कर सकते हैं आर्स भगंदर तथा गोदवरंस के रोगियों में एरंड पाक के सेवन से बिना जोर लगाए पेट साफ हो जाता है जिससे रोगी की उक्तव्यादियों से होने वाली देने कस्टे मुक्ती मिल जाती है औसदी कर्म के साथ ही यह पोषण का भी कार करता है एरंड रक्त और स्वेट दो प्रकार का होता है जिन ब्रक्षों के बीच बड़े होते हैं उनका तेल जलाने के काम आता है और जिनके बीच छोटे होते हैं उनका तेल औसदी के रूप में प्रियोग किया जाता है इसके गुणधर में कफ बात नासक होता है पित्त वर्दक लेकिन इससे थोड़ा पित्त वर्दता है सोथर याने सूजन को दूर करता है बेदना इस्थापक याने दर्द को भी यह दूर करता है अंग मर्द प्रस्मन भेदन इसनेहन क्रमी नहसारक याने कर्मी को भी यह को दूर करता है मूत्र को सुद्ध करता याने मूत्र शुक्र का शुद्धर ने की इस्तझ के रगवों को दूर करने वाला होता है जोरग ना बुखार आधी को या दूर करता है एरंड तेल स्रोधों का सोधन करने वाला यानि अगर एरंड तेल का हम उपयोग करते हैं तो यह पेट के पूर्वी जो जो स्रोध है तो इनका सोधन कर देता है तो अचा के लिए बहुत ही हितकारी है व्रेष्य, व्यस्थापन, शुक्र सोधन, योनी सोधन, बात हर और कफर है इसके कुछ प्रियोग है तो नेत्र विकाद में एरंड तेल को अन्यन की तरह लगाने से या फिर दो बून नेत्रों में डालने से जल का श्रा होता है नेत्रों से इसलिए इसे नेत्रों रेचन कहती है दो बून यदि तेल डालती है तो इसके बीतर का, आँखों के बीतर का कचरा निकल जाता है और आँखों की किरकिरी या जो भी कचरा है भग ठीक हो जाता है दूर हो जाता है और यदि किसी के इस्थन की आसफास की तषचा यदि फट जाती है तो उसमें Aering ते लगाने से तुरंट लाव हो जाता है तीन Aering बीजों की गिरी सिरके में पिसके इस्थन पर लेप करने से जो इस्तन के आसपा सूजन है या तो विबास सूजन भी पूरी तरह से दूर हो जाती है यदि कामला है तो पीलिया है तो उसके लिए एरंड की जड़ का रस छे एमिल दूद धाई सो कराम में मिलाकर पिलाने से कामला रुख मिट जाता है यदि पेट की समस्चा है बायू बिकार है तो एरंड की बीजों की मिंगी पीश कर गाई के चोगने दूद में पकाएं जब खोबा की तरह हो जाए तो उसमें दो भाग मिश्री मिलाकर या चीनी की चास्मी बनाकर अबलेह बना लें प्रतिद्यन 15 ग्राम खाने से पेट की बायू या उदर बिकार में जो गैस बगेरा होती है वह यससे मिट जाती है यदि जीन उदर वेदना है तो मैंने दर्द है तो रोज रात्तरी को सोने के समय एक सो पचीस ग्राम गरम जल में नीबू का रस निचोड़ लें और समय में जीन उदर शूल यान बहुत पुराना दर्द भी है तो वह भी तूर हो जाता है प्रवाहिका याने आउं होती है तो आउं है या रक्त के साथ मल नकलता है तो आरम में ही शुरुवाद में ही 10 ml एरन तेल देने से आम का प्रकोप कम हो जाता है और खून का गिरना भी बहुत कम हो जाता है यादि अपेंडेक्स की समस्या है तो इस रोग के प्रारम में ही एरन तेल 5 से 10 ml की मात्रा में प्रती दिन देने से आउपरेशन की ज़रूरत नहीं पड़ती वह ठीक हो जाता है ज़िए अर्थ की समस्चा है बवासीर की समस्चा है तो एरंड के पत्तों के सो ग्राम क्वात में ध्रत कुमारी याने एलोवेरा के स्वारस पचास ग्राम मिलाकर प्राता और सायम देने से सेवन करने से लाब होता है एरंड तेल और ध्रत कुमारी का स्वारस मिलाकर मस्चों पर लगाने से जलन चांत होती है मस्चे और गजा की तवचा फट जाने पर प्रति दिन रात्तरी को एरंड तेल देने से बहुत लाब होता है योनी सूल है तो एरन तेल में रूई का फोहा भिगोकर योनी में धारन करने से योनी सूल मिट जाता है अंडकोस की ब्रदी है अगर तो 10 ग्राम एरन तेल को 3 ग्राम गुगुल और 10 ग्राम गौमुत्र के साथ सब्साम पीने से दर्द और जहां एरन मनलब सूजन है उस पर पत्र गरम करकर बांजने से पीड़ा शीग्र मट जाती है कामेंद्री की कमजोरी इसके बीज और तिल का तैल दोनों को संभाग लेकर पका कर नित्य मुतेंद्रिय पर मालिश करने से मुतेंद्रिय की कमजोरी मिट जाती है ग्रद सी यहने हाथ के पीछे गरदन के नीचे का जो हिस्सा ए, उसमें दर्द, ग्रद सी एरण के बीज की गिरी 10 ग्राम को दूद में पकाकर खीर बनाकर खिलाने से ग्रद सी कटी सुलियान, कमरदर, आमबात में लाख होता है एवन इससे पेट भी साब हो जाता है पिट में भी बहुत आराम रहता है जक्त के रोग याने जो खुन की खरावी के रोग है तो उसके लिए एरन की मिंगी मनलब उसकी बीजी एक नग दूद 125 ग्राम जल 500 ग्राम इसमें उबालें ओंटावें दूद मातर सेश रहने पर 10 ग्राम मिश्री डाल कर पिला दें इस प साथ दिन एक एक करके कम करते जाएं तो रक्त के रोग मिट जाते हैं यह प्रियोग अत्यंत बात सामग भी है याना बात की सौश्या भी है दूर करता है बिशना सक भी है एरन के पत्तों का 100 ग्राम रहस मिलाकर बमन कराने से सांप तदा बिच्चु के बिश में लाव होता बात प्रकुप है दी बात सूल है तो एरन्ड के बीजों को पीछ कर लेब करने से छोटी συν्दिया यानने उजैसे उगलीयों की जोड है तो छोटी संदिया और गठीया की सूजन मिठ जाती है बात रोग में एरंड तेल उत्तम गुणकारी है कटी सूल याने कमरदर्द ग्रदशी पार्शू सूल याने पीछे का हिस्चा हरदय सूल कफज सूल आम बात और संदी सोथ इन सब रोगों में एरंड मूल दस गराम और सूट का चून पांच गराम का क्वाथ बना कर शेवन करना चाहिए तथा बेदना इस थल पर एरंड तेल की मालिश करनी चाहिए यदि सूजन है तो किसी भी प्रकार की सूजन है आम बात त्यादी में तो एरंड के पत्तों को गराम का तेल में चुपढ़ कर बाधने से बहुत लाग होता है तेले और मस्चे तिल एबम मस्य के लिए इसके पत्तों के डंठल पर थोड़ा चूना लगा कर तिल पर बार बार घिसने से तिल निकल जाता है तो आज के लिए इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार दोस्तों